एक जंगल में दो जटायू रहते थे वह दोनों आपस में बहुत कहरे दोस्त थे कुछ ही दिनों के बाद नया साल आने वाला था या दोनों सोचते हैं यार दोस्त नया साल आने वाला है हम लोग ऐसे ही वोके सुखे नया साल नहीं मनाना चाहते हैं नया साल के दिन कोई जवर्चस्त पाटी करने चाहिए हम लोगों को क्या बोलते हो तुम इसमें बोलना क्या है तुम बिल्कुल सही बोल रहे हो पूरे साल भर में एक बार तो नया साल आता है उस दिन भी हम लोग पार्टी नहीं करेंगे तो फिर कैसे काम चलेगी तुम चिंता मत करो मैं पार्टी करने का कुछ बंदबस्त करता हूँ वो सब तो ठीक है दोस्त पर याद रखना पार्टी में बहुत से पंचियों को बुलाया जाएगा और एक साथ हुए बंद करके मार करके खा लिया जाएगा फिर देखना कितना मज़ा आएगा अरे नहीं यार या तो धोखा हो जाएगा ऐसे में तू सभी पंचियों का नया साल बिगड़ जाएगा ऐसा नहीं करेंगे हम लोग हम लोग जंगल जाएंगे और एक दू पंची को उठा करके लाएंगे और उन्हें मार करके खालेंगे और खुब अच्छे से डांस करेंगे अरी नहीं नहीं दोस्त तुम्हें नहीं पता कुछ भी तुम चिंता मत करो मैं सभी पंचियों के पास जाओंगा और उन्हें आमंतर दे के अपने यहां बुलाओंगा और फिर नए साल के दिन एक कमरे में बंद कर दूँगा फिर हम लोग उस कमरे में जाकर के उस एक एक पंची को मार करके खाएंगे फिर देखना कितना मज़ा आएगा हम लोगों कर नया साल का दिन बन जाएगा मैंने सुना है कि नया साल के दिन जो काम करता है वो पूरा साल वहीं काम करता रहता है इसलिए अगर हम नया साल के दिन पंचियों का गोस्त खाएंगे तो पूरा साल हम लोग पंचियों का गोस्त ही खाएंगे चलो ठीक है दोस्त तुम्हारी बात कभी मैंने टाली है बस यह सोचना है कि पंचियों को किस बहाने से अपने यहां बुलाया जाएगा तुम चिंता मत करो मैंने यह सोच रखा है मैं सभी पंचियों के पास जाओंगा और उनसे बोलूँगा कि हम लोगों के यहां नए साल का बहुत खतरनाक पार्टी होने वाली है मैं तुम लोगों को उसमें इन्वाइट करता हूँ सभी पंचियों ज़रूर आएंगे इधर जंगल के सभी पंचियों मिल करके नए साल के दिन को सेलिब्रेट करने की गोशिस कर रहे थे अरे सुनिये का उतर मुसी नए साल के दिन हम लोग दूसरे जंगल में जाया जाएगा और वहाँ पे बहुत बड़ी पार्टी को अर्गनाइज किया जाएगा हम लोग सारा रात वहीं पे रहा जाएगा मैंने सोचा है उस पार्टी में जंगल के सभी पंचियों को बुलाओंगी और खाने पीने की हर एक चीज की बेवस्ता होगी नहीं नहीं तुम ठीक वोल रही हो मैं भी कुछ ऐसा ही सोच रही थी मैं जाती हूँ और जंगल के सभी पंचियों को एक साथ इकठा करती हूँ तुम सभी पंचियों को सारी बाते समझा देना की नया साल के दिन हम लोग क्या क्या करने वाले हैं कुछ ही देरवाद कवतरमोसी जंगल के बहुत से पंचियों को इकठा कर लेती है और टुन्टुनी चिडिया उन सभी पंचियों को सम्याने लगती है देखो पंचियों बस दो दिन बच्चे हैं नया साल आने में मैंने सोचा है हम सभी लोग पास वाले जंगल में जाएंगे और पूरी रात वहीं पे पार्टी सेलिब्रेट करेंगे नये साल का अमंत्रण करेंगे इस सब के लिए मुझे एक दो पंचियों क्या सेकता होगी जो वहाँ पर थोड़ी मेरी काम में मदद कर दे तभी वहाँ पर एक जटायू आ जाता है दोस्तो इसका अगला पार्ट कल आएगा